वालकुम बाक टू जागो लहुर जनाब आज हम डिसकॉशन करें तरह प्लिटिकल सिनेर्यू पर शाहिसा प्रविज मलेख हमारे सथ मौजिद है मेडम थोड़ी से हकूमत की कारकर्दीगी भी की बात की जाए पहले भी हम डिसकॉशन करें थे कि बहुत चारी बाते थी बहु सब्सक्राइब करें आपको लगते हैं काम हुआ है बहुत हुआ है मैं तो आप सब को कहती हूं कि नॉमिनेट करें वह बेबी बुजदार को फॉर नोबेल पीस प्राइस कितनी अच्छी कारकरदगी आप लहौर में देखनी रहें गंद के धेरें जिदर से गुजर जाएं इतना गंद है इतना गंद है और आप हॉस्पिटल्स के हाला देख लें दवाईयां ना मिलने पर कितना रॉला था मैं मुदर रशीद साब चले गए थे कोर्ट में भी और चले गए थे असेंबली में भी आज उन दवाईयों का आप बताएं मुझे क्या हिसाब किताब हु कि है स्कूलों में क्या किया एगुकेशन में क्या की है काम कहां कहां शुरू है जी इदर से इदर नहीं कुछ हुई हिली no deliverance no performance और incompetence की इंतहा है, वो तो बुजदार साब ने कह भी दिया कि वो तो जी लर्निंग जॉब पे हैं, शायद वो जब सीख जाएं, उन्हीं की जबानी है, मेरे तो अलफाज नहीं है, कि मैं सीख रहा हूं, शायद जब सीख जाएं, जब तक पंजाब का जो हाल होगा, वो आप सब के सामने होगा, PSL तो यहां होई नहीं, देखें ये, PSL के हवाले से बहुत सारी बाते आ रही थी, कि जना आप लहूर में सिटुएशन, क्या सेक्योरिटी की प्रॉपर फरामी नहीं हो सेखी, तब ही ये, कर ही नहीं सकते जी, इनमें, इनमें वो competence है यही नहीं, आप देख लें के एक शक्स का जर्फ नजर आता है, ये PSL नजम सेथी का brain child था, उनका बेबी था, उन्होंने क्रिकेट में जान डाल दी, कितना रौनक, पूरे, और इनोंने उनको बुलाने की तकलीफ तक नहीं की, इतने ये अजीब औ गरीब लोग हैं, और वहां बुला लिय या मुशरफ साब Chief Guest थे, जो अपसकॉंडर हैं यहां से भागे वे हैं, जिनके मुकदमे किसी सूरत यहां होई नहीं पाते, एक bench बनता है, टूटता है, बड़े-बड़े ये बढ़के मारते हैं, कि हम ये कर लेंगे, उसे बुला लेंगे, उसे ले आएंगे, लेके आए पुछे इनसे कोई, पंजाब को क्यों डिप्राइफ किया है, और ओफर लहुर की सिचुएशन पे भी सल्मान अगर परफॉमस की बात करें तो परफॉमस ऐसा नहीं हुई, नहीं हुई, साथ महीनों में नहीं काफी परफॉम किया, मतलब साथ महीने पहले गवरनर उस एक इनके जब ये वोट के लिए निकले थे सडकों पर भी वैसे भी तब इन्हों ने यही दावे किये थे कि हम एजुकेशन देंगे, हेल्थ सेक्टर को बेतर करेंगे, नहीं आप मत भूलिए, घर भी देंगे, नौकरियां कितनी देंगे, हम क्या-क्या कर देंगे, आसमान से तारे तोड लाएंगे, बड़ बात वही है ना, वो खुद कह चुके हैं, जी च्छतें भी दे रहे हैं, रोजगार भी दे रहे हैं, वो तो हशर है, मैं कहती हूँ, अल्ला माफी लोगों की जो गुजरी है लोगों पर उसकी सुन-सुन के, कल भी चैनल एक दिखा रहा था जो कराची में लोगों के घर जिसे हम बरबाद हुएं और तोड़ें और इंक्रोच्मेंट के नाम पे जो उनका तहस नहस की है, देखें बात, इनसे आप एक्सपेक्ट यही कर सकते हैं, यह आएं हैं, यह आएं हैं, वो सेल्फ राइटियस होता है ना, हर वक्ट लेक्चर लेक्चर, आप इमरान खान को सुनें तो ही लुक्स मोर लाइक वो खड़े एक वो जो कहते हैं, हम बस फरिष्टे हैं, हमारे मूझ से जो निकलेगा वो लेक्चर वाला अंदाज है, हर वक्ट वो बस, लेकिन क्या किया है, लेकिन आप आपने कहा है ना, कि एलेक्शन में अच्छे सियासिदानों का काम है, तो वो यू-टर्न अपनी हर बात पर ले चुके हैं, एक एक चीज आप एलेक्शन के स्लोगन निकाल ले, उनका यू-टर्न हो चुका है, अच्छा यह बिल्कुल ऐसी है, गौर्मेंट ने जितने भी वादे किये थे, खास सोर पर सिहत से सेक्टर के लिए और एजुकेशन, सेक्टर के नाम पे उनो मेन्हों पतियागन किया था, उन बाकी सेक्टर में में आरिडफ्य को यह किया आज तक काम नहीं ना हो और हम उसपर काम करेंगा। सता पर तो साथ मेने गुजर चुके हैं तो गवर्मेंट की जानिब से इन दो सेक्टर्स में एक भी मनसूबे का एलान नहीं किया गया वजुदा गवर्मेंट की जानिब से और अवाम इसी हवाले से इंतजार भी कर रही है कि जो चीजें आपने लेकर आनी थी जिन चीजों क का वादा था ओप ऑधन की तो उस पे वर्क आउट करना चाहिए गौर्मेंट को कि क्योंकि अगर उनों ने अपनी सुपोर्ट अपने वोटरस को फे जो है अपना इतमाद भाल रखना है तो कम असकम जो वादे उनसे किये थे उनको पूरा करना चाहिए लेकिए अबी गु कीमतें बढ़ा दी गई तो ये थोड़ा सा तश्वीश पैदा करता है कि जी इनोंने तो इसी तश्वीश जा ले तश्वीश बढ़ जाती है वाम में बहुत ज्यादा कि जी जो इनोंने कहा तो इस तरकारी हॉस्पिटल्स में तो इलाज के लिए वही बनता जा रहा है जो फ हम कह रहे थे वहां पर डॉक्टर्स भी बहुत अच्छी हैं मेडिसन भी अवेलेबल हैं इमर्जनसी सर्विसेज भी अवेलेबल हैं तो इट वह सपोस्ट टू बी वेरी गूड वो खाली यही नहीं होता था कि जो अफोर्ड नहीं कर सकते बिलीव में जितनी हम मतलब हमार ले लोगों को भी जरूरत होती थी हम कहते थे सरकारी में जाना टोंट गो इंटो प्राइवेट हॉस्पितल क्यूंकि आंसरेबल थे शेबाज श्रीफ ने एक सिस्टम बनाया वा था देवर आंसरेबल अकाउंटेबल एक पॉइंट यह भी है ना कि शेबाज श्रीफ की प बहुत बने यह राइट अभी भी देखें बहुत बने हॉस्पिटल नए भी आप फिर लें पूरे पंजाब में डी एच्क्यू को उन्होंने किया है एक्वेप किसा वो हुआ है लेकिन एक मैं आपको बात बताओं वाट वी नीट वाट बात बताओं आप जितने वसायल द किते रहेंगे लेकिन जब पर कापिलेशन उससे टेन टाइम बढ़ती रहेगी तो वो उसकी वो शॉर्ट हो रहेगा मैं उन चीजों पर जो आप कह रहें वो भी मानती हूं लेकिन यह नहीं कि काम नहीं हुआ बेंतहा काम हुआ है मैं तो डेरेक्ली हेल्थ और एजूकेश मैंडम मुझे चुके ब्रेक लेनिया मैं चाहूंगी आज के टॉपिक के हवाले से हैं वेसे आप पब्ली को को मेसिज देना चाहें तो जरूर देगा अभी देना है पर लिए अच्छा मैनेका आप कहरी नहीं मेरा तो पैगाम यह है कि देखें यह मुल्क सिर्फ मेरा ही न जरूर दे है थान क्यूव मैंडम बहुत शक्रिया आपके आने का थान क्यू मैं मैंस अल्मान आपके भी आरे का बहुत शुक्र단ी आप ब्रेक लिए ब्रेक के बाद हाजर होंगे योगा के रई हवाले से आपको बताएंगे देखते रहे जाग औला हवर